दोस्तों, Indian railway catering and tourism corporation limited यानी IRctc की बात करें तो काफ़ी अच्छी गुड न्यूज निकल के आ रही है, जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। IRctc का स्टॉक जब रेलवे के शेयर दौड़ रहे थे तब ये स्टॉक नहीं दौड़ा है, यानी आप समझे उस रैली के अंदर ये शामिल नहीं हुआ है, तो अब ये एक बड़ी तेजी के लिए तैयार हो रहा है। तो यहाँ पे IRctc से संबंधित कुछ बड़ी अपडेट है जिसको डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या इस समय हमें IRctc में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। दूसरी तरफ अगर हम rvnl की बात करें तो ब्रोकरेज हाउस के नए टारगेट निकल के आ रहे। rvnl फंडामेंटली कंपनी बहुत मजबूत है, मिनी रत्न से नवरत्न बन चुकी है। आने वाले समय स्टॉक 4 डिजिट में क्या जाएगा, ऐसी क्या संभावना बन रही है, उसको जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दूसरी तरफ अगर हम irfc की बात करें तो बॉन्ड्स के माध्यम से फंड रेज करने जा रहे हैं और आप देख सकते हो कि रेलवे की इंफ्रा कंपनियों को ये फंड प्रोवाइड करती है, तो अच्छे से उस खबर को भी समझेंगे और क्या irfc में इस समय इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। दूसरी तरफ एक कंपनी को डिस्कस करने वाले जो बोनस का ऐलान करने जा रही है, बहुत ज़बरदस्त बोनस दे सकती है और काफ़ी अच्छा इसका रिटर्न भी पिछले कुछ दिनों में इसने काफ़ी शानदार प्रदर्शन भी किया है। तो इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अभी लगभग साढ़े बारह के आसपास का टाइम है। IRctc की बात करूँ 701 के आसपास स्टॉक है, जहाँ पे 1.05% की गिरावट देखने को मिल रही है। वैसे स्टॉक की शुरुआत तो पॉजिटिव हुई थी 709 पर, 711 का हाई भी बना, लेकिन जैसे कि बाजार में कुछ दबाव बना हुआ है तो ये अभी कुछ दबाव देखने को मिला है। वैसे IRctc बहुत ही शानदार कंपनी है, इसका मोनोपोली बिजनेस है। सबसे जो अच्छी बात है, कंपनी लगातार अपने डेट को कम कर रही है, ऑलमोस्ट डेट फ्री है, यानी कंपनी लगभग आप देखें तो कर्ज से मुक्त है और काफ़ी अच्छे क्वार्टर रिजल्ट दे रही है लगातार। कंपनी का लास्ट 5 ईयर का जो सी ए जी आर देखें तो 34.9% के आसपास है, काफ़ी अच्छे प्रदर्शन कर रही है। इसके अलावा पिछले 3 साल का आर ओ ई देखें तो 34.6% के आसपास है, यानी काफ़ी अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड है। कंपनी 43% का हेल्दी डिविडेंड पे आउट करती है, यानी अपने शेयर होल्डर को ज़बरदस्त डिविडेंड भी देती है। डेटर डेज में इंप्रूवमेंट हुआ है, 158 डेज से जो घट के अब 118 डेज के आसपास आ गया, तो आप समझ ही सकते हो कि बहुत ही अच्छी सेहत है इसकी। और अब जो बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है रेलवे बोर्ड की तरफ से देखें तो IRctc के लिए जो टेंडर के जो समय था उसको अब बढ़ा के 7 ईयर कर दिया गया है। तो रेलवे बोर्ड ने लॉन्ग टर्म परमिशन दे दिया टेंडर के लिए। तो जो टेंडर का समय था 5 ईयर था, उसको एडिशनल 2 ईयर बढ़ा दिया गया है। और देख सकते हो कि ये क्लस्टरिंग ऑफ ट्रेन की परफॉर्मेंस के लिए आप देखें तो रेलवे ने इसको निर्णय लिया गया है, इसका फ़ायदा IRctc को होगा।
तो जैसे कि आपको पता ही होगा, रेलवे ई टिकट का कामकाज IRCTC के पास है। सारी तरह से ऑनलाइन टिकट जितने बुक होते हैं वो सारे IRCTC के माध्यम से ही होते हैं, उसका सारा फ़ायदा IRCTC को होता है। अलग अलग कंपनियों के साथ में उन्होंने टाइप किए हुए हैं, उनके माध्यम से ऑनलाइन टिकट बुक करते हैं, लेकिन सीधा फ़ायदा IRCTC को ही होता है। इसके अलावा रेलवे की सभी ट्रेनों के अंदर फूड प्रोवाइड करने का काम यानी कैटरिंग का बिजनेस, कैटरिंग का बिजनेस भी IRCTC के पास ही है। इसके अलावा कंपनी नीर नाम से पैकेज ड्रिंकिंग वाटर भी सप्लाई करती है, तो काफ़ी अच्छा बिजनेस है। कंपनी टूरिज्म और हॉस्पिटैलिटी सर्विस प्रोवाइड करती है और लग्जरी टूर के आप देखें तो ऑर्गेनाइज भी करती है, होटल बुकिंग भी करती है, हॉलीडे पैकेज भी लाती है। बहुत ही शानदार बिजनेस है और काफ़ी अच्छा इसका प्रदर्शन है। IRCTC का आईपीओ आप देखें तो कंपनी ने थ्री हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ में दिया था और ये one hundred twenty seven percent premium में लिस्ट हुआ था, यानी सेवन हंड्रेड ट्वेंटी एट के आसपास लिस्ट हुआ था और बाद में कंपनी ने वन फाइव के रेशो में स्टॉक को स्प्लिट भी किया था। काफ़ी शानदार पहले प्रदर्शन कर चुका है। रिजल्ट इसका बहुत ही बेहतर है। रेवेन्यू 995 करोड़ के आसपास है क्वार्टर टू में, जहाँ पे 23% की ईयर ऑन बेसिस में वृद्धि देखने को मिली। नेट इनकम 294 करोड़ के आसपास, जहाँ पे 30% की ईयर ऑन बेसिस में वृद्धि देखने को मिली। नेट प्रॉफिट मार्जिन 29% के आसपास, जहाँ पे 5.56% की ईयर ऑन बेसिस में वृद्धि देखने को मिली। काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया है और बहुत ही शानदार स्टॉक है। यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग 62.40 के आसपास है, यानी सरकार की होल्डिंग है। एफआई ने इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया, six point nine percent holding थी जून में, seven point one one percent हो चुकी है, यानी एफआई ने इन्वेस्टमेंट को लगातार बढ़ाया, जबकि इस समय सितंबर में उन्होंने अपनी बाजार से काफ़ी बड़ी होल्डिंग ट्रिम की, उसके बावजूद भी उनका ये निवेश यहाँ पे बढ़ रहा है। यहाँ पे डीआई ने भी इन्वेस्टमेंट बढ़ा दिया है, nine point nine two percent holding थी जून में, जो ten point five three percent आसपास हो गई है। सिर्फ जनरल पब्लिक की होल्डिंग घटी है, twenty point six eight percent की होल्डिंग थी जून में, जो इस समय nineteen point nine seven percent के आसपास हो गया है। कुल मिला के शेयर होल्डिंग पैटर्न का इशारा कि इसमें आप इन्वेस्टमेंट इस समय कर सकते हैं। चलते हैं हम IRFC की तरफ, seventy five point nine zero पर स्टॉक है, इस समय one point two four percent की गिरावट देखने को मिले। काफ़ी कल अच्छी तेजी बनी, आज गिरावट हो रही है। वैसे 78 का इसने इंट्राडे में हाई भी बनाया। अब IRFC bonds के माध्यम से फंड रेज करने जा रही है 300 करोड़ रुपीज़ की। और आप देख लो कि आज 10 बजे और 10 से 11 बजे के बीच में अगर आप देखें तो बिडिंग प्रक्रिया खुली थी 22 नवंबर को। और आप देख लो कि यह आप इसकी जो पेड इन डेट जो सेट की गई है वो 24 नवंबर है। तो कंपनी 3000 करोड़ की फंड रेजिंग करने जा रही है बॉन्ड्स के माध्यम से, जिसमें ग्रीन शू जो अमाउंट रखी गई है वो 2500 करोड़ के आसपास रखी गई है। तो कुल मिला के अभी इस समय कामकाज तेज़ी से बढ़ रहा है और ऐसे में आप देखें तो कंपनी बॉन्ड्स के माध्यम से फंड रेज करने जा रही है। और इस बॉन्ड्स के माध्यम से जो फंड रेज किया जा रहा है, इसकी जो रेटिंग है वो ट्रिपल ए की मिल रही है, क्रिसिल की तरफ से, इकरा की तरफ से और केयर रेटिंग की तरफ से काफ़ी अच्छी रेटिंग मिल रही है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सुरक्षित है यहाँ का जो निवेश है। तो ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए बहुत अच्छा मौका है कि IRFC में इन्वेस्टमेंट करें। यह रेलवे की इंफ्रा कंपनियों को फंड प्रोवाइड करती है, उसकी वजह से इनको प्रॉफिट होता है और किसी प्रकार का कोई टैक्स पे नहीं करती है सरकार को। अब चलते हैं हम रेल विकास निगम लिमिटेड की तरफ। 164 पर स्टॉक है, जहाँ पे 1.38% की गिरावट है। वैसे आज सभी रेलवे के स्टॉक में दबाव देखने को मिल रहा है और पिछले देख सकते हो कि एक साल में इसने 171% का बम्पर रिटर्न दिया है। और स्टॉक देखें तो five day, ten day, twenty day, thirty day, fifty day, hundred day और 200 डे मूविंग और इससे ऊपर ट्रेड कर रहा है, आपको इस समय दिखाई देगा।
तो यहाँ पे rvnl को लेकर अरिहंत कैपिटल के मिलन वासुदेव का कहना है कि स्टॉक को आपको इस समय खरीदारी करनी चाहिए। 182 और 198 के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। वैसे 199 तक जाके ऑलरेडी आ चुका है। 158 के स्टॉप लॉस के साथ आप इसमें बने तो आप इसमें आराम से 200 का टारगेट पा सकते हैं। अब टिप्स टू ट्रेड के अभिजीत का कहना है कि इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट 156 का है और आप देखें तो एक के ऊपर अगर स्टॉक पार किया तो 180 का टारगेट नियर टर्म में देखने को मिल सकता है। दूसरी तरफ प्रभुदास लीलाधर की तरफ से देखें तो भी यहाँ पे खरीदारी की सलाह दी जा रही है और देख सकते हो कि स्टॉक अगर एक बार 176 को क्रॉस कर गया तो फिर आने वाले समय 200 के टारगेट देखने को मिल सकता है। तो आप इसको एक सौ बावन का स्टॉप लॉस समझ के इसमें खरीदारी करें, बने रहे, 200 का टारगेट देखने को मिल सकता है। चॉइस ब्रोकिंग के मंदार भोजने का कहना है कि इसमें आप खरीदारी करनी चाहिए। 160 के ऊपर स्टॉक अगर जाएगा उसके बाद आप देखें तो ये स्टॉक आपको 170 के लेवल तक जाता हुआ दिखाई देगा। एक बार 170 को पार किया तो फिर ये आने वाले शॉर्ट टर्म टारगेट आपको 200 से 230 के देखने को मिल सकते हैं, यानी काफ़ी अच्छे टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो आप ये देख ही सकते हो कि स्टॉक को आपको 150 का एक सपोर्ट लगा के इसमें खरीदारी करनी चाहिए। इस लेवल से आने वाले इसमें 230 के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो काफ़ी अच्छे टारगेट निकल के आ रहे हैं अलग अलग ब्रोकरेज हाउस की तरफ से और इस बार रिजल्ट भी काफ़ी शानदार है। रेवेन्यू 4.91 थाउजेंड करोड़ के आसपास है, जहाँ पे 0.11% की ईयर बेसिस पे वृद्धि देखने को मिली। नेट इनकम 394 करोड़ के आसपास, जहाँ पे 3.42% की ईयर बेसिस पे हमें वृद्धि देखने को मिली। नेट प्रॉफिट मार्जिन 8.02% रहा, जहाँ पे 3.22% की ईयर बेसिस पे शानदार वृद्धि देखने को मिली। तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट रहा है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर इसमें बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं। फंडामेंटली कंपनी बहुत मजबूत है। आने वाले समय में ये 4 डिजिट में स्टॉक जा सकता है। अब चलते हैं उस स्टॉक की तरफ जो बोनस का ऐलान करने जा रहा है। तो यहाँ पे हम बात करें हैं श्रीजी ट्रांस लॉजिस्टिक की, 72 पर स्टॉक की प्राइस है और देख सकते हो कंपनी अब बोनस देने जा रही है। बोनस की ऐलान करेगी कंपनी और देख सकते हो कि दो साल में दो दस रुपये का शेयर था वो 75 तक पहुंचा, यानी काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया, करीब 1200% का बम्पर रिटर्न दिया लोगों को। कंपनी की 21 दिसंबर को बैठक होगी और इसमें बोनस की शेयर के ऊपर फैसला होगा, यानी कंपनी की तरफ से डिसीजन लिया गया कि वो अपने शेयर होल्डर को बोनस शेयर देगी। तो देख सकते हो कि श्रीजी ट्रांस लॉजिस्टिक है जो ट्रांसपोर्ट का बिजनेस करती है, सामान की डिलीवरी करती है। इसमें प्रमोटर की होल्डिंग 72.7% के आसपास है और बीते 5 महीनों में देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग अनचेंज रही है। यहाँ पे एफआई का इन्वेस्टमेंट भी काफ़ी अच्छा है, 0.64% की होल्डिंग है एफआई की और देख सकते हो कि लगातार एफआई ने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है। कंपनी के प्रॉफिट की बात करें तो पिछले एक साल में 107% की ज़बरदस्त वृद्धि देखने को मिल रही है, यानी जो 2.36 करोड़ का प्रॉफिट था वो बढ़ के 4.89 करोड़ के आसपास पहुंच गया। और कंपनी का रिवेन्यू भी बढ़ा करीब 53.36%, जो देख सकते हो कि 65.17 करोड़ तक पहुंच गया, जो 42.49 करोड़ के आसपास था पिछले एक साल पहले। तो काफ़ी अच्छा प्रदर्शन है, रेवेन्यू प्रॉफिट दोनों ही बढ़ रहा है। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर अच्छा पैसा कमा सकते हो। आने वाले समय जैसे कि बोनस की संभावना बन रही है तो ये शेयर की प्राइस भी बढ़ेगी, तो दाव लगा सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.